सब्सक्राइब कीजिए मेरे Hindi Technical Hub को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंचे आपके पास।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RAJEEV DEV और आज मैं आपको Solidcam पे प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं उसके बारे में आज मैं आपको एक छोटी सी वीडियो लेके आ चुका हूं। आशा करता हूं कि वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। और जिन भाइयों को Solidcam में प्रॉब्लम आ रही है किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है 9785415921, तो वहाँ से आपको सारा समाधान मिल जाएगा। ठीक है, तो मेरे पास ये प्रोफाइल है, ठीक है, तो मुझे इस पे क्या है कि प्रोग्रामिंग करनी है, तो प्रोग्रामिंग मैं कैसे करूंगा वो आपको मैं आज स्टेप बाय स्टेप बना रहा बताऊंगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे प्रोग्राम भी बना रखा है, ये आपका रफ का है, ये ठीक है, ये आपका रफ का हो जाएगा। उसके बाद ये आपका रफ होने के बाद ये जैसे यहाँ से हाइड करूंगा मैं, ये आपका फिनिश का हो जाएगा। इसको मैं यहाँ से, ये आपका फिनिश का होगा। फिनिश का मतलब आपका बोल नोज चलेगा इसके ऊपर। ठीक है, तो प्रोग्राम कैसे बनेगा तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ से बताता हूँ। ठीक है, तो मैंने यहाँ से सारा चीजें जो थी पहले वो सारे डिलीट कर चुका हूँ। तो ये अपना एक्सिस रहेगा कोऑर्डिनेट। इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि आपका जेड हमेशा ऊपर रहना चाहिए। ठीक है, और एक्स की डायरेक्शन आप किधर भी कर सकते हो, या तो रोटरी के तरफ कर सकते हो या रोटरी के अपोजिट। जहां आपकी रोटरी रखी रहती है वह उस डायरेक्शन में आपकी एक्स की डायरेक्शन आप रख सकते हैं, वो आपकी मर्जी रहती है। ठीक है, और वाई अपने हिसाब से एडजस्टेबल हो जाएगा। ओके, तो अब इसमें मुझे रफ का भी टूल चलाना है और फिनिश का भी चलाना है। फिनिश का क्यों चलाऊंगा, ताकि क्योंकि इसमें देखो यहाँ हल्की सी स्मूथिंग है, बिल्कुल तो टेपर भी है, तो इसके लिए मुझे बोन नोज यहाँ यूज लेना पड़ेगा। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, यहाँ Solidcam का ये प्रोफाइल है आपकी, ठीक है, Solidcam के अंदर ही मैं यहाँ के अंदर Solidcam 3D पे जाऊंगा। ठीक है, तो Solidcam 3D के अंदर यहाँ है अपने पास रफिंग के देखिए सारे टूल है यहाँ पर, कॉन्फ़िगरेशन है रफिंग के, एच एम रफिंग भी है, कंट्यूर भी है, हैच भी है। तो यहाँ से आप कोई सी भी रफिंग का टूल यूज ले सकते हैं, लेकिन बेस्ट क्या रहता है कंट्यूर रफिंग इसमें ठीक रहती है, तो आप कंट्यूर रफिंग पे जाओगे। ठीक है, ज्योमेट्री में आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से न्यू लेना पड़ेगा। ठीक है, तो न्यू में आप क्या करोगे, आपका पास ये मॉडल है तो मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ से ओके कर दिया। ठीक है, टूल पाथ में आप, आप जो आपके पास टूल Available हो वो आप टूल यहाँ से यूज ले सकते हो। जैसे मेरे पास अभी मेरे पास 12 का एंड मिल है तो मैं 12 का एंड मिल यहाँ यूज ले लूंगा। ओके किया। आपके पास अगर 14 का एंड मिल हो तो बड़े से बड़ा एंड मिल यूज लेने की कोशिश करना ताकि आपका साइकिल टाइम कम आए।
फिर आप यहाँ से क्रिएट मैनुअल कर दोगे बाउंड्री टाइप। अगर आप बाउंड्री भी बनाना चाहते हो तो बाउंड्री बना सकते हो। बाउंड्री का क्या मतलब है, मैं इसको साइड में कर देता हूँ। सपोज कीजिए आपके पास ये प्लेट है, आपको सिर्फ कुछ ही एरिया में आपको यहाँ टूल पाथ चलाना है, तो उसके लिए आपको यहाँ बाउंड्री बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो क्रिएट बाउंड्री वो मैं आपको आप बाद में आराम से इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। यहाँ क्रिएट ऑटोमेटिक का मतलब है, ऑटोमेटिकली का मतलब है कि आप, आपने जो मॉडल बनाया है उसके अनुसार ही ये एडजस्टेबल बाउंड्री बना लेगा, ठीक है। तो यहाँ मैं ऑटोमेटिक कर दिया। पासेज में अपन जाएंगे, पासेज में देखिए आपको बॉल नोज भी चलाना है तो इसमें वॉल थिकनेस आपको रखनी पड़ेगी। तो वॉल ऑफसेट में आप बॉल नोज चलाना चलाओगे तो पॉइंट टू पॉइंट थ्री के आसपास इसमें मार्जिन रख लीजिए। यहाँ पॉइंट टू रख लिया, ठीक है। टॉलरेंस आप यहाँ टॉलरेंस अपने हिसाब से पॉइंट वो दस माइक्रोन की टॉलरेंस दे दीजिए। स्टेप डाउन, स्टेप डाउन दे दीजिए आप पॉइंट टू फाइव, बारह का एंड मिले आराम से चल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ से टॉप जेड है, अगर जेड बी की वैल्यू लेना चाहते हो तो यहाँ क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा, ठीक है। बॉटम की यहाँ बॉटम पे क्लिक करोगे और स्पेस पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक ये बॉटम की भी ले लेगा, ठीक है। यहाँ स्मूथिंग कर देंगे, ठीक है। लिंक में जाएंगे अपन, लिंक में यहाँ क्लाइंब मिलिंग कन्वेंशनल और बाय डायरेक्शनल, यहाँ बाय डायरेक्शनल कर लेंगे। बाय डायरेक्शनल मतलब आपका टूल राइट और लेफ्ट ये चलता रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से कैलकुलेट कर देना है। कैलकुलेट करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा ये, उसके बाद आपका प्रोग्राम जनरेट हो जाएगा। ये आपका टाइम चल रहा है, बावन परसेंट हो चुका है, सिक्सटी टू, सेवेंटी टू, थोड़ा सा टाइम लेता है ये प्रोग्राम बनने में। और ये आपका प्रोग्राम बन चुका है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका प्रोग्राम बन के तैयार हो गया है। ये रफिंग का है, अभी फिनिश का नहीं है, क्योंकि रफिंग में अगर मैं इसको सिमुलेशन करके दिखाऊं आपको, यहाँ से आप इस पे सिमुलेशन पे जाओगे, यहाँ है सॉलिड वेरिफिकेशन, इस पे जैसे क्लिक करोगे ना तो यहाँ से मैं इसकी स्पीड बढ़ा देता हूँ और ओके कर देता हूँ। ये इस तरह से आपका एंड मिल है, तो एंड मिल आपको पता है एंड मिल स्टेप छोड़ता है, तो देखिए यहाँ स्टेप इस तरह से स्टेप बना देगा आपका, ठीक है। तो इस स्टेप को खत्म करने के लिए आपको बोल नोज यूज, यूज लेना पड़ेगा। तो बोल नोज आपके पास जो भी अवेलेबल है, छः का, दस का, बारह का, मिनिमम से मिनिमम आप बोल नोज चला सकते हो, लेकिन छः एम एम से ऊपर लेना है और बारह से कम, इस बीच आप बोल नोज चला सकते हो। तो मेरे पास छः का बोल नोज अभी अवेलेबल है, तो मैं छः का बोल नोज यहाँ यूज लूंगा।
ठीक है, तो ये आपका बारह के एंड मिल से प्रोग्राम बन चुका है रफ का। ठीक है, इसको यहाँ से क्लोज करूंगा। अब उसके बाद मुझे फिनिश का टूल चलाना है, तो फिनिश के लिए तो मैं क्या करूंगा, फिनिश के लिए मुझे इस वाले सरफेस पे मुझे टूल नहीं चलाना होगा। देखो यहाँ से मैं इसे हाइड करता हूँ, इस वाले फेस पे मुझे टूल नहीं चलाना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपको इस पे भी चलाना हो तो इसके लिए आपको अलग से बाउंड्री बना के इस पे चला सकते हो। अगर आपको इस पे चलाने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इसी इसी पे चलाना हो तो आप इस पे भी चला सकते हो। तो इस पे कैसे चलाओगे, यहाँ उसके बाद मैं अब यहाँ फिनिश का टूल यूज लूंगा। ठीक है, उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ से ये तो सारे रफिंग के है, अब एच एस एम पे जाना पड़ेगा अपन को थ्री डी पे, वो भी Constant Z Machining में। ठीक है, इस पे जैसे क्लिक करोगे तो ज्योमेट्री में आपको यहाँ से न्यू करके टारगेट लेना होगा। आपके पास टारगेट ये है, ओके कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए और यस कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद आपको टूल में जो आपके पास बॉल नोज यूज होगा, तो आपके पास जो भी बॉल नोज है वो यूज ले सकते हो आप, जैसे छः का दस का जो भी आपके पास हो अवेलेबल वो यहाँ यूज ले सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको बाउंड्री पे जाना है तो बाउंड्री ऑटोमेटिकली यहाँ से ये ले लेगा। ठीक है, पासेस में आपको कुछ नहीं करना, पासेस में बस ये स्टेप डाउन है, इसको आपको पॉइंट जीरो फाइव पचास माइक्रोन यहाँ ले, ले लेना है। ठीक है, आप जितना कम लोगे उतना ज़्यादा आपका जो फिनिशिंग है वो अच्छी आएगी। और यहाँ स्मूथिंग कर देंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ से लिंकेज पे क्लिक करेंगे, लिंकेज में बाय डायरेक्शन कर देंगे। ठीक है, और उसके बाद यहाँ से इसको भी माइक्रोन में कर दीजिए, दो माइक्रोन का, और यहाँ से आप कैलकुलेशन कर दीजिए। कैलकुलेशन करने के बाद जैसे कैलकुलेट होगा तो आपके पास प्रोग्राम बनके तैयार हो जाएगा, वो भी ओनली बॉल नोज का। थोड़ा सा टाइम लेगा ये, टाइम लेने के बाद थर्टी वन, ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि बॉल नोज का है तो बॉल नोज में थोड़ा सा टाइम लेता है। और ये आपका बॉल नोज का बनके रेडी हो चुका है। तो यहाँ से इसे मैं क्रॉस करूँगा और यहाँ से जो अपने पहले टूल पाथ था उसे हाइड कर दूंगा। तो देखिए आप यहाँ ओनली बॉल नोज का इसी इसी टेप पर हिस्से पे आपका बॉल नोज चला है। ठीक है फ्रेंड्स, इसको सिमुलेशन करके देख लेते हैं, आपको और भी अच्छा समझ में आ जाएगा इसमें क्या है। देखिए अपन क्या करते हैं, सिमुलेशन करते हैं, सेकंड पार्ट सिमुलेट।
सॉलिड वेरिफिकेशन, इसको कैलकुलेट होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, ये भी थोड़ा सा टाइम लेता है। ये होने के बाद आपको सिमुलेशन और भी अच्छे, आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। ये देखिए आपका पहले रफ का टूल चला था, तो रफ में देखिए ये इस तरह से स्टेप आपके छोड़ दी थी। अब मैं फिनिश का यहाँ यूज़ लूँगा, ओके किया तो देखिए बोन लॉज आपका ये सारे जो आपके स्टेप थे सारे क्लियर करते, करता हुआ चलेगा। इस तरह से आपका बोन लॉज यूज होगा, ये सारे स्टेप आपके क्लियर कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका ये बोन लॉज फिनिशिंग ला देगा। और भी अच्छी फिनिशिंग चाहिए तो आपको जो मैंने 50 माइक्रोन किया था इसे और कम कर सकते हो, 2 माइक्रोन 3 माइक्रोन, लेकिन उसमें बस ये है कि आपका साइकिल टाइम बढ़ जाएगा। ठीक है, साइकिल टाइम कम करने के लिए या तो आप फीड कम कीजिए या फिर स्टेप डाउन है वो ज़्यादा कर दीजिए। अब देखो यहाँ से ये बॉल नोज चल के सारा जो आपकी स्टेप डाउन स्टेप थी वो सारी ख़त्म कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आपका रफ और फिनिश का दोनों का टूल बन प्रोग्राम बन चुका है। अब इसे जनरेट कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दीजिए। ये यहाँ से मैं इसे पॉज करता हूँ, क्लोज। ठीक है, तो जो आपको अब ये अलग-अलग चलाना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करोगे और यहाँ है जी को, जी कोड या जनरेट जैसे क्लिक करोगे, अब आपकी जो भी मशीन जिस भी फॉर्मेट में लेती है वो उस यहाँ फॉर्मेट में आप सेव कर दोगे। ये देखिए प्रोग्राम आपका निकल के रेडी हो गया। ये देखिए ये आपका प्रोग्राम बन के रफ का है। आप अपना टूल नंबर, जो भी आपका टूल नंबर है वो यहाँ से मेंशन कर लीजिए। ठीक है, अगर फानो के सीमेंस है तो एच वन और जी थ्री ए हटा दीजिए। ठीक है, ये तो बन गया आपका रफ का। ऐसे फिनिश का यहाँ से जी कोड जनरेट करके ये आपका बोल नोज का हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपके दोनों के प्रोग्राम बन चुके हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स। तो आपको बस ये सजेशन देता हूँ कि Solidcam में अगर जिसको प्रोग्राम आ रही है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है, मैं उसको सोल्यूशन कर दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। ये बोन नोज का है, ओके, इसे पेन ड्राइव में सेव करके आप रन आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है।